खिलोनों के तूट जाने के बाद में उनके कुछ आईटम्स को फेंक येगा मल जैसे कि टाइर्स और मोटर आपको ले लेने है और इसको इस तरीके से मोटर से कनेक्ट कर लेना है इसके बाद में आपको एक खली कैन लेनी है कोका कोला की उसको इस तरीके से पीछे सेट कर दे इसको हम लगाएंगे गाईज उपर इसको यहांपर सेट कर लेते हैं और इसके बाद में इसको पेच से सेट करने के लिए कुछ एक टूपेच चाहिए होगे तो यहांपर पीछे हमने इसको सेट कर लिया है और फाइनली आपका खिलोना बन करके तयार हो चुका है जो गाईज ये है आपका रेडी है भाईया मस्त सा खिलोना आयोप आपको ये पसंद आया होगा